Ram Janmabhoomi parisar में मंदिर निर्माण का कार्य तेजी से किया जा रहा है। मंदिर निर्माण को लेकर अब तीसरे चरण का कार्य किया जा रहा है, जिसमें plinth का निर्माण हो रहा है। राम मंदिर के फर्श को तैयार करने का कार्य में बड़े बड़े मशीनों के माध्यम से लगभग पंद्रह बड़े पत्थरों को प्रतिदिन लगाए जाने की तरह काम किया जा रहा है और Trust की माने तो इसे जून माह तक भी पूरा कर भी लिया जाएगा।
Ram Janmabhoomi parisar में मंदिर निर्माण के तीसरे चरण में ग्रेनाइट पत्थरों से plinth निर्माण का कार्य किया जा रहा है। यह प्रक्रिया जून माह तक पूरा कर लिया जाए, इसके लिए युद्ध स्तर पर कार्य को किया जाएगा। Trust की माने तो कर्नाटक के ग्रेनाइट पत्थरों के 15 से 20 पत्थरों के ब्लॉक प्रतिदिन लगाए जा रहे हैं। इन ब्लॉकों की संख्या 100 से अधिक हो, इसके लिए मशीनों को भी बढ़ाया जा रहा है। Ram Janmabhoomi parisar में दिसंबर 2023 में भगवान श्री रामलला अपने गर्भगृह में विराजमान होंगे और जिस मंदिर को देखने के लिए राम भक्त 500 वर्षों से इंतजार कर रहे हैं वह पूरा हो जाएगा। दरअसल Ram Janmabhoomi parisar में मंदिर निर्माण के लिए डेडलाइन को तैयार कर लिया गया है, जिसके तहत निर्माण स्थल के तीसरे चरण में चल रहे plinth निर्माण की प्रक्रिया को जून माह तक पूरा कर लिया जाएगा। इसके लिए निर्माण स्थल पर दो और टावर क्रेन सहित अन्य मशीनों को बढ़ाए जाने का कार्य किया जा रहा है, जिसके बाद से राजस्थान के पिंक सैंड स्टोन से मंदिर निर्माण का कार्य प्रारंभ होगा। इसके लिए अयोध्या सहित राजस्थान में भी कार्यशालाएं चलाई जा रही हैं। इन पत्थरों पर नक्काशी किए जाने के बाद जल्द ही इन पत्थरों को Ram Janmabhoomi parisar में शिफ्ट किया जाएगा। Trust की माने तो plinth निर्माण में के लिए पत्थरों को तेजी से लगाए जाने का क्रम किया जा रहा है। यह प्रक्रिया जून माह तक पूरा हो, इसके लिए हर संभव प्रयास किए जा रहे हैं।
राफ्ट बनकर के तैयार हो गई है। plinth का पर पत्थरों के लगने का काम प्रारंभ है। बहुत तेज़ी से पत्थरों का आना शुरू है और पत्थर लग रहे हैं। उसके लिए जो मशीनें हैं वो वहाँ पर मैदान में इस समय लग चुकी हैं। टावर क्रेन्स उससे उठा करके पत्थरों के रखने का काम, उसकी फिटिंग का काम चल रहा है। आने वाले मई से जून तक plinth का काम पूरा निर्माण हो जाएगा और उसके बाद फिर भव्य दिव्य राम का मंदिर आप बनता हुआ बंसी पहाड़पुर के पत्थरों से नागर शैली में देखेंगे। नहीं, जो पहले से पत्थर रखे हैं वो तराशने का काम शुरू है। अयोध्या में भी आप देख रहे होंगे कार्यशाला शुरू है, उसी प्रकार से वहाँ भी जो पत्थर रखे थे वो उसका तराशने का काम शुरू है। अभी तो पत्थर आना शुरू होंगे, बहुत जल्दी ही तराश करके शुरू है। कुछ यहाँ से पत्थर भी सफाई हो रही, वो भी ले जाएंगे जाएंगे उस स्थान पर। जब वहाँ से शिफ्टिंग शुरू होगी तो फिर आपको उसके विषय में विवरण बताया जाएगा। तो थोड़ा मुझे लगता है कि पंद्रह पत्थर प्रतिदिन के हिसाब से बीस पत्थर ऐसे रोज़ लग रहे हैं। अभी धीरे धीरे उसकी स्पीड बढ़ रही है। आगे आने वाले समय में सौ से ज़्यादा पत्थर प्रतिदिन में लगाए जाएंगे धीरे धीरे मशीनें लग रही हैं, टावर क्रेन्स बढ़ रही हैं, पत्थरों की स्पीड उस मशीनों के हिसाब से बढ़े। वो ऐसा पत्थर नहीं कि हाथ से उठा के रख दिया जाए। श्रीमान नृपेंद्र जी हर महीने आकर के कार्य की प्रगति की समीक्षा करते हैं, वही समीक्षा बैठक है।
राम मंदिर निर्माण को लेकर फर्श के निर्माण का कार्य किया जा रहा है, जो जून माह तक पूरा कर लिया जाएगा। उसके बाद भव्य मंदिर निर्माण की का कार्य भी तेजी के साथ शुरू होगा। इसके लिए अयोध्या सहित राजस्थान में पांच कार्यशालाएं भी चलाई जा रही हैं। अयोध्या से प्रभासाक्षी के लिए।
अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को।